मतिरुपकल्पिता वितृष्णा भगवति सात्वत पुङ्गवे विभूम्नि स्वसुखमुपगते क्वचिद्विहर्तुं प्रकृतिमुपेयुषि यद्भव प्रवाह।
हाँ, तो हम लोग आज दोबारा से भीष्म स्तुति पे चर्चा कर रहे हैं और मैं पहले श्लोक पे ही चर्चा करना चाहता हूँ आज के दिन, क्योंकि आ, पिछले लेक्चर में मैंने बताया था भीष्म पितामह के पहले श्लोक पे कुछ आचार्यों का मंतव्य, आ, मगर और भी कई आचार्य हैं जो इस श्लोक की अलग अलग ढंग से व्याख्या दे रहे हैं। So for example Vishwanath Chakravarti Thakur, Vishwanath Chakravarti Thakur अपनी टीका में इस श्लोक का बिल्कुल अलग से एग्जाम्पल दे रहे हैं, अलग से व्याख्या सॉरी व्याख्या बता रहे हैं। आ, <clears throat> ये श्लोक है first canto nine chapter thirty second verse, Shri Bhishmavaच इति मतिरुपकल्पिता वितृष्णा भगवति सात्वक पुंगे विभुम्नि स्वसुखमुपगते क्वचित् विहर्तुं प्रकृतिमुपयुषि यद्भव प्रवाहाः। बहुत सुंदर श्लोक है। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर इसको बिल्कुल अलग ढंग से ले रहे हैं। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कह रहे हैं कि इति मति उपकल्पिता, भीष्म पितामह के पास भगवान स्वयं चल के आए। भीष्म पितामह बानों की शैया पे लेटे हुए हैं और सारे ऋषि मुनि वहाँ पर आए हुए हैं, असितो, देवल, व्यासा, नारद, शुकदेव गोस्वामी, सारे देवी देवता भी आकाश में भीष्म पितामह के दर्शन करने आए हैं। स्वयं भगवान कृष्ण भी अपने दर्शन देने आए हैं भीष्म पितामह। तो भीष्म पितामह सोच रहे हैं कि अब मैंने पूरे जीवन भगवान की सेवा की, अपने अपने वचन, अपने अपने शरीर से, अलग अलग तरीके से, मगर आज मैं सेवा करने में असक्षम हूँ कुछ भी, क्योंकि आज मैं बानों की सेवा में लेटा हूँ। और वैसे भी भगवान मेरे पास चल के आए हैं तो मेरा कर्तव्य बनता है, कर्तव्य ही नहीं मगर प्रेम से सोच रहे हैं कि मैं उनको कुछ उपहार दूँ। जब वो आए हैं तो मुझे भी कुछ देना चाहिए।
तो क्या दें? भीष्म पितामह सोच रहे हैं इति मतिरुपकल्पिता। तो, तो उपकल्पिता का मीनिंग यहाँ पे गिफ्ट की तरह ले रहे हैं। भीष्म पितामह कुछ गिफ्ट देना चाहते हैं। क्या गिफ्ट दें? इति मति, मति देना चाहते हैं अपनी। भीष्म पितामह सोच रहे हैं मैं अपना मन ही भगवान को गिफ्ट कर देता हूँ, क्योंकि शरीर तो बानों के शिया में लेटा हुआ, शरीर से तो कुछ कर नहीं सकता, प्रणाम भी नहीं कर सकता, दंडवत भी नहीं कर सकता, और बाकी कुछ चीज़ भी नहीं है मेरे पास, सब कुछ हार ही गया हूँ, कुछ दे भी नहीं सकता। पत्रम पुष्पम फलम तो हम क्या दूँ? इति मति, मन ही दे देता हूँ अपना। और मन ही भगवान को वांछनीय है। मन मना भव मत भक्तो। इति मति उपकल्पिता, उपकल्पिता का मीनिंग लिख रहे हैं गिफ्ट। भीष्म पितामह ने सोचा मैं मैं गिफ्ट दूंगा इस समय। इति मति उपकल्पिता वितृष्णा। और विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं कि ठीक है, कोई कहेगा, मान लीजिए भगवान ही कहें भीष्म से, भीष्म तुम मन तो दे रहे हो, अपनी सारी, कई महान महान पुरुष अपनी भोग की इच्छाएं छोड़ देते हैं मेरे लिए, मेरी संतुष्टि के लिए, तो तुम अपना मन तो दे रहे हो मगर उसमें भोग की इच्छाएं, उसका क्या है? भीष्म पितामह कह रहे हैं वितृष्णा, भगवान मेरे मन में कोई भोग की इच्छाएं नहीं है, इसकी मैं श्योरिटी देता हूँ। मैंने पूरे जीवन आपकी सेवा की है, मेरा मन उपकल्पिता, कल्पिता मतलब बनाना भी होता है, मैंने अपने मन को उपकल्पिता, मैं अपने मन को परम शुद्ध वितृष्णा, तृष्णा से रहित बना रखा है, और आज मैं आपको वो मन अर्पण कर सकता हूँ इस मृत्यु के समय पे, जब मेरे पास कुछ नहीं है। आ, तो भीष्म पितामह कह रहे हैं कि ये मन, ये मन मैं किसको अर्पण कर रहा हूँ? भगवती। ये मन मैं भगवान कृष्णा आपको कर रहा हूँ, आप जो भगवान है। तो मा हा, हा, तो मान लीजिए भगवान कहें कि देखो मैं तो भगवान नहीं हूँ, नारायण है भगवान तो। तब भीष्म पितामह कह रहे नहीं, भगवती आप ही भगवान है। तो वेल भगवान ने कहा ठीक है मैं भगवान हूँ, ठीक है, that's okay, मगर नारायण को कहते हैं लोग तो भगवान, क्या मैं वही नारायण हूँ? तो भीष्म पितामह कह रहे हैं नहीं, सात्वत पुंगवे विभुमनी, विभु, तो भीष्म पितामह कह रहे हैं विभुमनी, आप नारायण के ही, आप नारायण के भी अवतारी हैं, नारायण तो आपके अंश हैं। विभुमने, विभुमने का अर्थ विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर लिख रहे हैं विगत भूमना, भूमना मतलब होता है महाविष्णु, महाविष्णु नारायण को भूमना कहते हैं वेदों में, उनका एक नाम है भूमना। जैसे नारायण को परब्रह्म कहा जाता है, भूमना भी कहा जाता है। विगत भूमना, कि जिनसे नारायण प्रकट होते हैं। तो भीष्म पितामह कह रहे हैं नहीं नहीं भगवान आप नारायण ही हैं, नारायण तो आपके अंश हैं, आप तो विभूमना है, आप तो नारायण के भी विभू हैं। बल्कि वो ही नहीं, सात्वत पुंगवे, आप तो यहाँ पे विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं कि आप तो सात्वत यहाँ पे लिख रहे हैं यदु, तो हाँ, तो जितने भी यदु कुल हैं, यदु कुलों के पुंगवे, पुंगवे यहाँ पे मतलब ले रहे हैं उनके प्रिय हैं, आप तो ये हैं। तो सात्वत पुंगवे कहने से मतलब है कि आप, आप स्पेशल हैं, आप नारायण का, नारायण भी आपका अंश है, और वैसे तो आप, आप भगवान की तरह व्यवहार नहीं करते, आप तो अपने भक्तों के साथ प्रेम का व्यवहार करते हैं, ये आपको अच्छा लगता है, सात्वत पुंगवे। तो अब भगवान ने कहा ठीक है, तो मैं, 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 मैं धराधाम पे अवतार क्यों लेता हूँ? तो भीष्म पितामह कह रहे हैं स्वसुखम उपगते। यहाँ पे स्वसुखम उपगते का मतलब विश्वनाथ ठाकुर थोड़ा चेंज कर रहे हैं। विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं उपगते, वैसे तो प्रभुपाद लिख रहे हो, तो हाँ, प्रभुपाद लिख रहे हैं कि आ, तो वैसे तो कई आचार्य लिख रहे हैं आ, आ, तो इस ये तो ये शब्द उपगते, इसका मतलब है छोड़ देना, जैसे मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, अपना सुख छोड़ देते हैं भगवान। मगर यहाँ पे विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं भगवान यहाँ पे क्यों आते हैं संसार में? स्व सुखम उपगते, स्व से ले रहे हैं, स्व मतलब अपने निजी भक्त, स्व निजी भक्तों के साथ सुखम सुख उपगते, तो यहाँ तो यहाँ पे उपगते का मतलब है बांटने के लिए, अपने निजी भक्तों के साथ अपना सुख बांटने के लिए, लीलाएं करने के लिए, लोकवत्तु लीला कैवल्यम, अपने भक्तों का लीलाएं करने के लिए आप धराधाम पे आते हैं, अपना सुख उनको देते हैं और उनसे उनकी सेवा का सुख स्वीकार करते हैं। ये भगवान है, ये भगवान के अवतार का मुख्य कारण है, भीष्म पितामह कह रहे हैं। और फिर उसके बाद आ, आ, क्वचित विहर तुम, और अपने भक्तों के साथ विहार करते हैं इस संसार में, कहीं लीलाएं करते हैं, विहार से मतलब लीलाएं करते हैं कहीं, ये मुख्य कारण है। गौण कारण भी है, विश्व विश्वनाथ ठाकुर कह रहे हैं, भगवान कह रहे हैं ठीक है मुख्य कारण है, कोई और भी तो कारण होगा। विश्वनाथ भीष्म कह रहे हैं हाँ, विश्वनाथ ठाकुर लिख रहे हैं, भीष्म पितामह कह रहे हैं हाँ, प्रकृतिम उपयुषी यद भव प्रवाह। भीष्म पितामह कह रहे हैं कि गौण कारण है प्रकृतिम उपयुषी, आप इस प्रकृति इस ब्रह्मांड में आते हैं, उपयुषी आते हैं यहाँ पर, और क्या करते हैं, यद भव प्रवाह, आप इस ब्रह्मांड का संचालन करते हैं।
अपने अपने पुरुष अवतार के द्वारा। आप इस ब्रह्मांड में आते हैं और इस ब्रह्मांड का संचालन करते हैं, मगर डायरेक्टली नहीं करते, ये गौण कारण है। कैसे करते हैं? अपने अपने दूसरे अवतारों अप, अपने अवतारों के द्वारा, अपने अंशों के द्वारा, महाविष्णु के द्वारा, गर्भोदकशायी विष्णु के द्वारा, क्षीरोदकशायी विष्णु के द्वारा, उनके द्वारा आप इस संसार का प्रवाह भी करते हैं, संसार की सृष्टि स्थिति प्रलय करते हैं। इसलिए भी आते हैं आप यहाँ पर। धर्म की स्थापना भी करते हैं, यद भवा प्रवाह, कि इस संसार का विनाश ना हो, अगर अधर्म बढ़ेगा तो संसार विनाश हो जाएगा, इसलिए धर्म को बचा के भी रखते हैं, ये भी आपका गौण कारण है। तो ये भी ये, ये विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर की बहुत सुंदर व्याख्या है। आ, तो वैसे तो आ, तो वैसे तो जीवा गोस्वामी भी अपनी कमेंट्री क्रम संदर्भ में आ, इस इसके इसकी टीका में लिख रहे हैं कि आ, कि यहाँ पे जो भीष्म पितामह कह रहे हैं यद भव प्रवाह, इसका मतलब है कि जीवा गोस्वामी कह रहे हैं कि कि भगवान कृष्ण ही संसार का स्थिति प्रलय और और सृष्टि करते हैं, मगर डायरेक्टली नहीं करते, इनडायरेक्टली करते हैं। कैसे? क्षीरोदकशायी सर्वोदक्षाय विष्णु के द्वारा। डायरेक्टली इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते। डायरेक्टली तो डायरेक्टली तो क्वचित भगवान कृष्ण का इंटरेस्ट क्या है? क्वचित विहर्तुम, लीलाएं करने का, अपने भक्तों के साथ प्रेम लीलाएं करने का। हाँ, वो बात अलग है कि साथ साथ सृष्टि स्थिति प्रलय करते हैं, मगर अपने खुद नहीं करते, अपने एजेंट्स के द्वारा कराते हैं, विष्णु के द्वारा कराते हैं। ये जीवा गोस्वामी लिख रहे हैं, ये तो जीवा गोस्वामी ने लिखा है। वेल, एक और आ, एक और आचार्य हैं राधा रमन गोस्वामी, तो उन्होंने एक व्याख्या लिखी, दीपन व्याख्या। उसमें वो लिख रहे हैं कि कि भीष्म पितामह के पास जब भगवान आए तो भीष्म पितामह ने कहा, भगवान ने जैसे पूछा, भीष्म तुम क्या तृप्त हो गए मेरे दर्शन करके? भीष्म पितामह ने कहा नहीं भगवान। भीष्म पितामह कह भीष्म पितामह ने कहा भगवान मैं तो बल्कि और अतृप्त हो गया, आपको देखकर आपको प्राप्त करने की लालसा, आपकी सेवा करने की लालसा तो और बढ़ गई है, इसीलिए मैं आपको इस समय भी कुछ ना कुछ देना चाहता हूँ, आपकी सेवा करना चाहता हूँ। राधा रमन गोस्वामी इस तरह लिख रहे हैं। आ, आ, एक और आचार्य हैं वल्लभ संप्रदाय के, गिरिधर श्री श्री गिरिधर जी, जिन्होंने एक और व्याख्या, एक कमेंट्री लिखी बाल प्रबोधिनी। उसमें वो भी बहुत इंटरेस्टिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसाइट दे रहे हैं श्लोक के अंदर, इस श्लोक की व्याख्या का सार निकाल रहे हैं। तो वो लिख रहे हैं, हाँ भीष्म पितामह के पास जब भगवान आए तो भीष्म पितामह ने कहा, सोचा कि मैं भगवान को कोई गिफ्ट दूं, जैसे विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर लिख रहे हैं।
तो आ, पहली दो लाइन आ, तो वो लिख रहे हैं कि तो भीष्म पितामह ने कहा मैं तो मैं क्या गिफ्ट दूँ? अपनी मति देता हूँ, अपना मन देता हूँ, क्योंकि वो बेस्ट गिफ्ट है। भगवान भी कह रहे हैं मनमना भव मत भक्तो, भगवान भी कह रहे हैं सारे, भगवान कह रहे हैं मुझे तुम्हारा मन चाहिए, वो बेस्ट गिफ्ट है। भीष्म पितामह ने कहा अब बेस्ट टाइम है बेस्ट गिफ्ट देने का। मृत्यु का समय, सारे ऋषि मुनि खड़े हैं, भगवान भी स्वयं यहाँ पर हैं, तो मैं भगवान को बेस्ट के बेस्ट सिचुएशन है, बेस्ट समय है, मैं अपना शरीर भी छोड़ने वाला हूँ। योगी लोग इसी क्षण की प्रतीक्षा करते हैं, वो आ चुका है, बेस्ट गिफ्ट दूंगा। अब पत्रम पुष्पम फलम तो हम ये हो चुका, मैं दे चुका हूँ, अब अपना मन अर्पण कर रहा हूँ। और क्यों कर रहे हैं? वितृष्णा। यहाँ पे तो तो यहाँ पे गिरिधर जी लिख रहे हैं वितृष्णा मतलब कि वी से मतलब विशेष, तृष्णा मतलब इच्छा, क्योंकि मन में विशेष इच्छा थी। क्या थी? भगवान की सेवा करने की, भगवान को खुश करने की इच्छा। तो यहाँ से, तो यहाँ पे वी का मतलब विलोम नहीं है, विशेष। तभी उन्होंने कहा, तभी तब तभी बाकी आचार्य जो मैंने अभी बताया राधा रमन गोस्वामी कह रहे हैं कि उनकी वो और अतृप्त हो गए भगवान को देखकर। इसको कहते हैं भक्ति। जनरली जो लोग इतने एडवांस नहीं होते वो भगवान के दर्शन देखकर पूर्ण तृप्त हो जाते हैं। ना भीष्म पितामह ना गोपियाँ, वो लोग कह रही हैं भगवान आपके दर्शन देख के तो मैं और अतृप्त हो गया हूँ और आपकी सेवा करने की लालसा हो रही है। तो वितृष्णा और, और, तो तो फिर गिरिधर जी लिख रहे हैं कि आ, तो भीष्म पितामह कह रहे हैं मैं आपको मन अर्पण कर रहा हूँ। क्यों मन अर्पण कर रहा हूँ मैं आपको? मेरा मन, मेरे मन में केवल आपकी सेवा भावना है और कुछ नहीं है, ऐसा मन अर्पण कर रहा हूँ, यही आपके गिफ्ट के योग्य है। क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि भगवती आप भगवान हैं, भगवान ही नहीं सात्वता पुंगे हैं, आप अपने भक्तों के गिफ्ट को स्वीकार करते हैं। सात्वता पुंगवे, आप यदुओं के स्वामी हैं, अपने भक्तों के स्वामी हैं और अपने भक्तों का उपहार स्वीकार करते हैं, चाहे वो निम्न ही क्यों ना हो, भक्त वात्सल्य के कारण। तो मेरा एक छोटा सा गिफ्ट है, आप स्वीकार कीजिए। विभुमनी, और आप महान हैं। महान किस लिए हैं? आप महान इसलिए हैं क्योंकि आप अपने भक्तों का गिफ्ट स्वीकार करते हैं और उसके बदले अनेकों गिफ्ट देते हैं। मतलब यूँ समझ लीजिए कि हम लोग भगवान को दो हाथों से देते हैं, भगवान दस हाथों से वापस करते हैं। विभुमनी गिरिधर, श्री गिरिधर जी लिख रहे हैं क्योंकि आप महान हैं, क्योंकि महान गिफ्ट देते हैं।
तो जैसे भगवान कृष्ण ने कहा तो मैं क्या क्या गिफ्ट देता हूँ लोगों को, अपने भक्तों को जब खुश होता हूँ, तो भीष्म पितामह गिना रहे हैं सुस्व सुखम उपगते। स्व सुखम उपगते मतलब आप अपना ही सुख अपने भक्तों को प्रदान कर देते हैं। भगवान का सुख कितना है? असीम। वो असीम सुख अपने भक्तों को दे देते। तभी तो भक्ति और ज्ञान योग में अंतर है। ज्ञान योग का जो सुख है वो भक्ति योग के सुख के सामने एक बूंद के समान है। भक्ति योग का सुख समुद्र के समान है। क्यों? क्योंकि ज्ञान योग से तो आप खुद ही प्रयास कर रहे हो आनंद पर भ्रम आनंद आनंद प्राप्त करने की, कितना प्राप्त कर लोगे? भक्ति में तो भगवान ही स्वयं आनंद दे रहे, उस सुखम उपगते। और आ, अपना आनंद, बल्कि अपना आनंद अपना आनंद देते थे, इसका मतलब क्या? अपने आप को ही देते थे, अपने आनंद का मतलब, क्योंकि भगवान आनंदित तो है। रसो वै सह रसम ही एवायम आनंदो लभति, रसो वै सह रसम ही एवायम आनंद लब, लब्ध्वा आनंद भवति। आनंद ही है भगवान। तो सुसुखम उपगते क्वचित विहर्तुम, सिर्फ अपने आप को नहीं देता मैं, क्वचित विहर्तुम अपनी लीलाओं को भी, अपनी लीलाओं में भी प्रवेश कराता हूँ उनको कभी कभी, अपने डिवोटीज़ को अपनी लीलाओं में अपना पार्षद बना लेता हूँ, अपनी लीलाओं में पार्टिसिपेट कराता हूँ उनको। और सिर्फ इतना ही नहीं, मैं तब भी संतुष्ट नहीं होता, प्रकृति उपयोशी, और मैं और मैं अपनी शक्ति से, तो तो यहाँ पे गिरिधर जी प्रकृति का मतलब ये है अपनी शक्ति, अपनी शक्ति से उपयुषी, उपयुषी अपनी शक्ति से उनको उ, उनके आ, उन, उनके जीवन में उनके जीवन में प्रवेश कर जाता हूँ और उनको गाइड करता हूँ और उनको सही दिशा दिखाता हूँ अपने भक्तों को, उनको उनके जीवन में प्रवेश करके उनका जीवन प्रेममयी बना देता हूँ मैं। प्रकृति मुपयोषी यद भवा प्रवाह, और सिर्फ यही नहीं, सिर्फ मैं इससे संतुष्ट नहीं होता, यद भवा प्रवाह, और उनके भव प्रवाह को मैं रोक देता हूँ हमेशा के लिए, मुक्ति प्रदान करता हूँ, अपने धाम ले जाता हूँ हमेशा के लिए। तो ये चार गिफ्ट भगवान अपने आप से देते हैं, गिरधर जी लिख रहे हैं, इसलिए वो कह रहे हैं विभुमनी आप महान है। सो ये बहुत इंटरेस्टिंग इंसाइट है भीष्म पितामह के पहले श्लोक पे गिरिधर जी की। और फिर उसके बाद इधर उधर बाकी आचार्य कुछ इंसाइट दे रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए तो विजय ध्वज ध्वज एक कमेंटेटर है मध्वा संप्रदाय के, तो वो यहाँ पे लिख रहे हैं कि कि इस श्लोक के अंदर इस श्लोक के अंदर भीष्म पितामह ये बताना चाहते हैं कि आ, कि कि भगवान आप भगवान आप आप मेरे पास आए। वो ये बता रहे हैं कि, कि, कि मृत्यु के समय भीष्म पितामह सोच रहे हैं कि मैं भगवान को पहले क्या अर्पण करूं, सबसे पहले क्या अर्पण करूं। तो वो सोच रहे हैं मैं पहले मन अर्पण करूंगा फिर भगवान से प्रे करूंगा। या यूं कह लीजिए वो कह रहे हैं कि भगवान से कुछ मांगने का तरीका है, पहले उनको दो कुछ, जैसे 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 चैतन्य चैतन्य शिक्षाष्टकम में भी सीधा प्रे नहीं कर रहे, ना धनम ना जनम ना सुंदरम, पहले भगवान के नाम की प्रशंसा कर रहे हैं। तो भगवान को, भगवान की प्रशंसा कर रहे हैं और भगवान को गिफ्ट दे रहे हैं और फिर प्रार्थना कर रहे हैं कि मुझे प्रेम प्रदान कीजिए। तो इस तरह से ये सारे आचार्यों की कमेंट्रीज़ हैं। इस श्लोक पर थोड़ी रसिक कमेंट्रीज़ हैं। पिछले लेक्चर में मैंने थोड़ी तात्विक कमेंट्री बताई, टीका, आज रसिक टीका बताई है। अब आप दोनों लेक्चर सुन के फिर इस श्लोक को समझ सकते हैं। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।